पुष्कर की स्कूली छात्रा दिव्यंका के प्रश्न का जवाब भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी देंगे। इसके लिए दिव्यंका के प्रश्न का चयन कर लिया गया है। दिव्यंका अजमेर की डेमोस्ट्रेशन स्कूल में अध्ययनरत है और पुष्कर की पाराशर शिक्षा निकेतन से पास आउट है। दिव्यंका ने बताया कि उसका शूट कर लिया गया है और आगामी चार पाँच दिनों में ही उसके प्रश्न का शूट दिखाया जाएगा। इस प्रश्न का जवाब भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी देंगे। भारत के प्रधानमंत्री प्रतिवर्ष छात्र छात्राओं के प्रश्नों का जवाब देते हैं, जिसमें पुष्कर की दिव्यंका का चयन किया गया है। दिव्यंका के इस प्रश्न का चयन राष्ट्रीय स्तर तक होने के कारण पुष्कर के लोगों में खुशी की लहर है। दिव्यंका ने बताया कि मोबाइल ज़रूरी भी है, लेकिन इतना ज़रूरी भी नहीं होना चाहिए कि छात्र छात्राएँ अपनी पढ़ाई छोड़कर और दिन भर मोबाइल के पीछे लगा रहे। हाँ, लेकिन मोबाइल से आप बहुत अच्छी सारी चीज़ें भी सीख सकते हैं, इसलिए मोबाइल का यूज़ केवल पढ़ाई के लिए ही करें तो अच्छा है। नमस्कार, मैं हूं Dinesh Parashar, brahmpushkar news में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे साथ मेरी भांजी दिव्यंका है और आप यहां पाराशर स्कूल में ही पढ़ी है, मेरे मित्र की स्कूल है। और आपका जो चयन है परीक्षा के लिए जो परिचर्चा होती है, प्रतिवर्ष हमारे भारत के प्रधानमंत्री जी छात्रों से परिचर्चा करते हैं, उसके लिए आपका चयन हुआ है, आपका शूट हो चुका है एक दिन पहले। इसके लिए मैं आपको बहुत बहुत बधाई देता हूँ। दिव्यंका, क्या क्या आपका शूट हुआ है और आप इस पर क्या कहना चाहती हैं? जी।
मेरे शूट में जो मैंने प्रश्न पूछा था वही शूट हुआ है और वह कल हो चुका है और दिल्ली से टीम आई थी, वो मेरा शूट करके गई है। पाराशर शिक्षा निकेतन तो मेरे लिए वैसे भी बहुत अच्छी तालीम मिली है मुझे वहाँ से। मैं वहाँ पर बचपन से पढ़ी हूँ, हालांकि वो मेरे घर की <laughs> स्कूल है तो मुझे जब मैं शुरुआत से इंटेलिजेंट थी तो मुझे लोगों से सुनने को मिलता था कि वो तेरे मामा की <laughs> स्कूल है इसीलिए तू टॉप करती है। और दसवीं में मेरे साथ में कुछ हुआ जिस वजह से मैं सेकंड हो गई, तो तब मैं काफ़ी उदास थी कि मैं मेरी स्कूल के लिए कुछ भी नहीं कर पाई। तो आज मुझे गर्व है कि मैं पाराशर स्कूल के कारण वहाँ पहुँच पाई हूँ, क्योंकि पाराशर स्कूल से जो मुझे तालीम मिली है उसी के कारण मुझमें इतनी हिम्मत आई है।
यह बहुत बढ़िया बात है। एक बात दिव, दिव्यांग दिव्यंका कह रही है कि उनको ये कहते थे लोग तेरे मामा के स्कूल है इसलिए तो टॉप आती है, लेकिन नहीं, आज उसको दिव्यंका ने झुटला दिया है। आज दिव्यंका अजमेर में पढ़ाई कर रही है और वहीं से इनका जो है प्रश्न का चयन हुआ है। वही प्रश्न प्रधानमंत्री जी के पास में भेजा गया है, शूट हो चुका है और ये आगामी चार पाँच दिनों में दिखा दिया जाएगा।